तो दोस्तों Firebolt ने आज अपनी एक और नई Android Smart Watch लांच कर दी है Firebolt Oracle नाम से, अगर आपको याद होगा तो लगबग आज से दो वही ने पहले Firebolt ने similar प्रोड़ेप, Firebolt Dream नाम से यहाँ पे Watch लांच की थी जिसे Firebolt ने बोला था World's First Wrist Phone, आप World's First Wrist Phone की सचाहिक है वो भी अभी मै आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताता हूँ, आपको लग रहा हुगा कि कोई नई category है, कोई नई तरीका का product है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है, मैंने पहले वाली वीडियो में यहाँ बताया था, कि यहाँ पर सिर्फ यह चाइना से मंगवाते हैं, इ इसे भी सस्ते के अंदर, डाई-3,000 उर्पे के अंदर similar product आपको देखने हो मिल रहा है, सिर्फ वही चीज़ है यह, उससे कुछ भी यहाँ पर अलग नहीं है, सिर्फ marketing करवाई गई है, MS-Doni से बड़ा-बड़े कलाकारों से उनको मोटा पैसा दिया गया है, और मुझे यह जानकर बहुत जादा हैरानी हुए कि इनका पहले वाले वाश थी, Firebolt Dream, अगर आप Flipkart के उपर जाके देखते हो, तो 10,000 से जादा लोगों ने खरीद के उसे वहाँ पर rating दे रखी है, तो मतलब खरीदा कितने जादा लोगों ने होगा उसे, तो मतलब Firebolt ने एक substandard product को बे लेते हैं, तो आपको इसका जो design है वो तो आप यहाँ पर देखी सकते हूँ, किस से यहाँ पर inspired है, मुझे यहाँ बताने की ज़रूत नहीं है, किस की यहाँ पर copy है इसका design, लगबग similar watches आपको Amazon के उपर similar specs के साथ इससे काफी सस्ते में देखने को मिल रही है Chinese watches और यह भी के उपर एक पुरा smartphone, जबकि wrist phone, जिस तरीके से maggie के अंदर tasty b, handy b, सिर्फ यह trademark है, सिर्फ यह एक नाम है, जो register करवा रखा है यहाँ पर Nestle ने, जिस तरीके से real fruit juice के अंदर real, सिर्फ एक trademark है, एक नाम है, जो उनों register करवा रखा है, कुछ भी उस juice के अंदर real नहीं होता है, सेम उसी तरीके से firebolt ने wrist phone, यह जो नाम है, यहाँ पर register करवा रखा है, as a trademark, इसे और कोई company use नहीं कर सकती है, बस इतना ही, ऐसा कुछ भी नहीं है, कि one first product है, ऐसी category के अंदर और कोई watch इससे पहले आई नहीं है, बहुत सारे product दुनिया में इस तरीके के और इंडिया में भ बोलता है, और एकल के साथ यहाँ पर दिक्कत यह है, कि नहीं तो यह एक smartphone का काम ठीक से कर पाता है, और नहीं एक watch का काम ठीक से कर पाता है, जबकि firebolt बोलता है, यह तो हाथ में बनना हुए एक smartphone है, इससे आप सब कुछ कर सकते हूँ, अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, देखिए, सबसे पहले इसके अंदर जो Android वर्जन दिया गया है, आप से पात साल पुराना Android 10 यहाँ पर दिया गया है, इसके दावर दूसरी चीज़ यहाँ पर निकल कर आती है, इसका चिपसेट बाई, जो यहाँ पी GPU यूज किया गया है, वो 2015 के अदर लाँच हुआ था अगर आप उसके रिव्यू जाके यहाँ पर देखते हो, आपको पता चलेगा, दो दिक्कत रिव्यूज में लगबग हर दूसरे कमेंट के अंदर मेंचन है, एक यह कि बैटरी बहुत ही जादा कम चलती है, कुछ लोग तो बता रहे हैं, सिर्फ आदे घंटे में पूरी ड पुराना चिपसेट यहाँ पर लगाया गया है, इतना पुराना Android वर्जन लगाया गया है, इसका चिपसेट 28 nanometer के उपर बेस्ट है, आप सोच सकते हो, उपर से एक और सबसे बड़ी दिक्कत जो आप इसे झेलनी पड़ेगी, आपको इसके साथ में वह यहाँ पर आपको इसके अंदर nano sim डालनी पड़ेगी, जिसके अंदर आपको recharge करवा के रखना पड़ेगा, मतलब कि एक recharge आपके फोन के अंदर यहाँ पर रहेगा एक sim के अंदर, और वही पर इसके अंदर भी एक sim डालोगे, उसके अंदर भी आपको recharge करवा के यहाँ पर रखना पड़ेगा नहीं तो सेम आपको अपना phone carry करना पड़ेगा उसके वाइफाई उसका hotspot on करके इसको यहाँ पर connect करना पड़ेगा तो फिर फाइदा ही क्या होगा इसके smartphone बनने का इस watch के जब phone ही साथ में आप यह में रखना पड़ गया और अगर आप यह सोच रहे हो इसके और अपनी payment app आ यहाँ पर नहीं आने वाला है आने वाले time में तो ऐसे में आपकी security तो ताप पर रखी जा रही है इस watch के अंदर और दूसरी चीज़ निकल कर आती है भाई यह smartphone की तरह काम तो ठीक से करे गए नहीं एक watch smart watch के भी यहाँ पर इसके अंदर features नहीं है क्यूंकि आपके smartphone के साथ seamlessly यहाँ पर pair नहीं होता है Bluetooth से आप connect कर सकते हो सिक notification आएंगे notification के साथ में आप interact नहीं कर सकते हो इतने पैसे देने के बाद भी और दूसरी चीज़ smartphone का capability होनी चाहिए वो यह seamlessly आपकी health को यहाँ पर track करे आपके workouts को track करे वो भी यहाँ पर यह नहीं कर पाएगा क्योंकि इसक के अदर एक ही sensor देखने को मिलता है जो कि heart rate detection के लिए कोई भी SQ2 sensor इसके दर आपको देखने को नहीं मिलता है sleep tracking भी इसके दर ढंक से आपको देखने को नहीं मिलती है तो कुल मिला के यह watch के भी काम ठीक से यहाँ पर नहीं कर रहा है और एक smartphone के काम भी यहाँ ठीक से नहीं कर रहा है तो आप सोचे आपको ऐसी चीज़ पर अपना पैसा लगाना है या फिर नहीं लगाना है आप ही सोचके देखिए अगर android smartwatches को बनाना इतना आसान इतना किपाईती यहाँ पर होता तो फिर Samsung यहीं क्यों वेर OS यूज करती है अपनी smartwatches के अंदर और क्यों Qualcomm का व smartphone आते थे बड़े से वही यहाँ पर उठाए लगा दिया गया है तो भाई heat up तो यहाँ पर हो गई और battery भी यहाँ पर कम चलेगी और slow भी यहाँ पर बहुत जादा रहेगा पूरा experience यहाँ पर बिलकु सब्स्टेंडर रहने वाला है कि इसकी display इतना प्राइस पे करने के ब मिल रहा है amolet display देखने को नहीं मिल रही है एक बिल्कुली third grade वाला यहाँ पर आपको chipset देखने को मिल रहा है बहुत तुराना operating system देखने को मिल रहा है तो कोई sense नहीं बनता है अगर आपको smart watch ही खरीदनी है आपका budget बहुत ही जादा अभी कम है आप android नहीं खरीज सकते ह बहुत खरीदो ना भाई आप एक ऐसी watch खरीदो जैसे amans fit वगरा की watches आते हैं जिनके जो sensors होते हैं बहुत यह accurate होते हैं आपकी fitness को बहुत यह ची से tracking करेंगी आप उससे pair करके call भी उठा सकते हो अपने smartphone से pair करके उसे और आप notification वगरा भी वहाँ पर आते हैं तो आप उस त बाई अगर आपको अपने दोस्तों के सामने से bragging करनी है कि बाई देखो मेरे हाथ के उपर यहाँ पर यहाँ पर चल रहा है यहाँ पर मेरे हाथ के उपर जीओ सिनीमा चल रहा है थोड़ी जर के लिए आप खरीच सकते हो लेकिन मुझे पता है आप दो चार दिन में एक मह सबस्क्राइब कर देना और में मिलता हो हमेशक तरफ से देख सभी देख ट्रॉप के भाई एंड पर